डायबिटीज़ को कैसे डायग्नोज किया जाए, पेशेंट्स को क्लोजली मॉनिटर करना होता है, क्या ट्रीटमेंट दे ताकि ये कॉम्प्लिकेशन फ्री हमारी डिलीवरी रहे। डायबिटीज़ को कैसे डायग्नोज किया जाए, तो जैसे कि मैंने बताया कि प्रेगनेंसी के शुरू में ही हम कुछ ब्लड टेस्ट करते हैं जिसमें हम रैंडम ब्लड शुगर या ग्लूकोज चैलेंज टेस्ट जैसे टेस्ट कर सकते हैं, जिससे हमें पेशेंट के डायबिटिक होने का पता चल जाता है। नहीं तो हमारी इंडियन पॉपुलेशन में स्पेशली जहाँ पे डायबिटीज़ का इंसिडेंस नॉर्मल वर्ल्ड से ज़्यादा है, हम छठे महीने में यानी कि 24 से 28 हफ्ते में एक ग्लूकोज चैलेंज टेस्ट का नाम का टेस्ट करते हैं, जिसमें खाली पेट पेशेंट को 75 ग्राम ग्लूकोज 100 एमएल पानी में पीने के लिए कहा जाता है और उसके दो घंटे के बाद टेस्ट किया जाता है। अगर वो लेवल 140 मिलीग्राम पर डेसीलीटर से ज़्यादा होता है तो पेशेंट को डायबिटिक होने का डायग्नोसिस दिया जाता है। अगर 120 से 140 लेवल रहता है तो उसमें भी थोड़ा सा future part of the pregnancy में डायबिटीज़ का खतरा होता है और उन पेशेंट्स को क्लोजली मॉनिटर करना होता है। और अगर यही लेवल 120 से नीचे रहे तो काफ़ी हद तक पेशेंट के अंदर ये कॉम्प्लिकेशन होने का खतरा नहीं होता है। अब नेक्स्ट सवाल आता है कि एक बार डायग्नोसिस तो कर लिया कि मरीज़ डायबिटिक है, उसको मॉनिटर कैसे करें और क्या ट्रीटमेंट दें ताकि ये कॉम्प्लिकेशन फ्री हमारी डिलीवरी रहे। तो मॉनिटरिंग के लिए आपको एक आ, सबसे पहले तो एडवाइस किया जाता है कि आप किसी अच्छे डॉक्टर, गायनाकोलॉजिस्ट और एक डायबिटोलॉजिस्ट से आप मिलते रहें, रेगुलर विजिट्स रखें। वो आपको कुछ डायबिटीज़ को मॉनिटर करने के लिए ब्लड शुगर चार्टिंग का एक पैटर्न देंगे, वो आप नियमित रूप से फॉलो करें। और उससे भी ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है आपको डायबिटिक डाइट फॉलो करना और एक्सरसाइज नियम से करना। बहुत कॉमनली ये समझा जाता है कि अब डायबिटीज़ हो गई है, हाथ पैरों में कमज़ोरी है तो मरीज़ को आराम करना चाहिए, लेकिन ऐसा बिल्कुल भी नहीं है। अगर हम एक्सरसाइज करते हैं तो हमारी ब्लड शुगर लेवल्स अपने आप ही कंट्रोल होने के बहुत ज़्यादा बिना दवाइयों के चांसेस बढ़ जाते हैं।